Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैं अपनी खुद की वैक्सिंग घर पे कैसे करती हूँ बिना किसी की मदद लिए। ना ही मैं वैक्सिंग के लिए कभी किसी के पार्लर में गई हूँ, ना ही किसी की हेल्प लेती हूँ। मैं खुद से खुद की कर लेती हूँ। और मैंने फ़र्स्ट टाइम अपनी वैक्सिंग कैसे किया था, कौन सा वैक्स यूज़ किया था और अब मैं अपने हाथों पे कौन सी वैक्सिंग यूज़ करती हूँ, कौन सी वैक्स आपके लिए बेस्ट होगी, आपको कौन सा वैक्स यूज़ करना है, किस मौसम में कौन सी वैक्स परचेस करनी है और कितने टाइप्स की वैक्स आती हैं, वो सारे हम इस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तो देखिए हमारे हाथों की जो रिज़ल्ट है वो आपको मैंने दिखा दिया है बिफोर और आफ्टर का, कितना शाइन हो रहा है, हमारा स्किन कितनी ग्लो कर रही है, दो से तीन शेड लाइट हो गई है हमारी स्किन और एक भी हेयर आपको नहीं दिखाई देंगे। बिना मैं किसी री एप्लीकेशन के ही सारे हेयर जो है एक ही एप्लीकेशन में निकाल देती हूँ हेयर्स को। तो आप लोग भी इतनी परफेक्ट वैक्सिंग कैसे कर सकते हैं आगे मैं आप लोग को समझाऊंगी। तो सबसे पहले हमने वैक्स को वैक्स हीटर में ले लिया है। ये मैंने Liposoluble gel wax लिया है, रिचअप ब्रांड का है। इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग वहां से इजीली चेकआउट कर सकते हैं और परचेज़ भी कर सकते हैं। और इस वैक्स को करने के लिए आपको वैक्सिंग स्ट्रिप भी थोड़ी सी अलग लेनी होगी, वो पेपर स्ट्रिप होती है, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप लोग वहाँ से चेक कर लीजिएगा। और इस वैक्स की एमआरपी जो है एट फिफ्टी रुपीज़ है। और ये इसके साथ में आपको प्री वैक्सिंग जेल और after waxing gel sixty M L का आपको मिल जाएगा, सिक्सटी सिक्सटी एम एल का दोनों होगा। तो मैं देखिए प्री वैक्सिंग जेल नहीं लगाती हूँ इस वैक्स के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं वो लगाती हूँ ना तो थोड़ा सा स्किन में चिपचिपापन आता है और थोड़ा सा मॉइस्चर लेवल बढ़ जाता है, इसीलिए मैं पाउडर लगाती हूँ। आपके पास जो भी पाउडर होगा आप लगा लीजिए वही पाउडर, ठीक है। और पाउडर लगाने से क्या होता है, आपकी स्किन ड्राई भी हो जाती है और मॉइस्चर एकदम सूख जाता है और आपकी स्किन पे एक पाउडर के लेयर आ जाती है जिससे आपकी स्किन पील होने से बच जाती है, यानी कि लेयर चढ़ने की वजह से स्किन सेफ हो जाती है पाउडर से। तो इसीलिए आप लोग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारी हेयर ग्रोथ देखना है कहाँ से कहाँ किस साइड में गई है। उसके बाद उसी की डायरेक्शन में आपको वैक्स की एप्लीकेशन करनी है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से। उसके बाद आपको स्ट्रिप को छोटे-छोटे पार्ट्स में चिपका के बिल्कुल हेयर की अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है। उसके बाद देखिए कितना अमेजिंग रिजल्ट आया है, एक भी हेयर्स आपको नहीं दिखाई देंगे। इस वैक्स से आपकी वन एप्लीकेशन में ही कितने भी हार्ड हेयर ग्रोथ हो, कितने भी घने, कितने भी मोटे हेयर हो, वो एक बार में निकल जाते हैं, रीअप्लीकेशन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो देख सकते हैं कितना अमेजिंग रिजल्ट आया है। अब जैसा कि मैं आप लोग को समझा रही हूँ इस वीडियो में कि सेल्फ वैक्स कैसे करनी है, तो आप लोग ना हाथों की डायरेक्शन को देखिए, किस पार्ट पे आपको क्या आ, कैसी डायरेक्शन रखनी है, किस मोशन में आपको वैक्स लगानी है, हैंड की डायरेक्शन कैसे रखनी है, स्ट्रिप को पुल कैसे करना है, वो सब आप लोग ध्यान से देखिए। अब हम बात करते हैं मार्केट में कितनी टाइप्स की वैक्स मिलती है। अब देखिए वैक्स तो बहुत सी टाइप की होती है, जैसे कि लिपोसोल्यूबल में टू टाइप्स की वैक्स आ गई, एक क्रीमी टेक्सचर का होता है और एक जेल टाइप का होता है। तो जेल बेस्ड वाला वैक्स हमने यूज़ किया है इस वीडियो में, जैसा कि दिखाई दे रहा है, और जेल बेस्ड वैक्स ही मैं यूज़ करती हूँ लिपोसोल्यूबल का, क्योंकि इस वैक्स से ये वैक्स किन को करना चाहिए जिनकी हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा डार्क ठीक है, बहुत कड़क हेयर है, बहुत हैवी हेयर ग्रोथ है, बहुत घने घने हेयर हैं, जैसे कि पैरों पे बहुत से लोगों की बहुत बड़ी बड़ी हेयर होते हैं, मोटे मोटे बाल होते हैं, जो कि नॉर्मल हनी वैक्स से वन एप्लीकेशन में नहीं निकलता है, बार बार आपको री एप्लीकेशन करना पड़ता है। तो उनके लिए ना कुछ थोड़ी सी हार्ड वैक्स यूज़ करनी होती है। तो हार्ड वैक्स में आपको लिपोसोल्यूबल वैक्स यूज़ करनी है। लिपोसोल्यूबल में जाना माना ब्रांड आपको रीका वैक्स मिल जाएगा, और रीका वैक्स जो है सबसे महंगी वैक्स होती है मार्केट में मिलने वाली, और अगर आ, वो कम से कम बारह सौ रुपये में आपको आठ सौ एम एल का डब्बा मिल जाएगा। और लिपोसोल्यूबल में बहुत से ब्रांड अपना वैक्स बनाते हैं, तो आपको ना छः सौ सात सौ रुपये में भी आपको लिपोसोल्यूबल वैक्स मिल जाएगी क्रीमी टेक्सचर वाली। तो आप, मुझे ऐसा लगता है कि महंगी चीज़ें ख़रीदने से अच्छा है कि आप वैसे ही मिलती जुलती जो चीज़ें होती हैं ना सस्ते में, वो ख़रीद लेना चाहिए, क्योंकि रिज़ल्ट दोनों का सेम होता है, बस रीका वैक्स एक ब्रांड बन गया है, ठीक है। तो कुछ कंपनियां होती है जो अपने प्रोडक्ट को लोगों तक पहुंचाने के लिए कुछ पैसे खर्चे करते हैं एडवर्टाइजिंग के लिए, हर चीज़ के लिए, तो वो लोग वसूल करेंगे ही, क्योंकि उनका एक ब्रांड बन चुका है, लोगों तक उसकी पहचान बन गई है। और बहुत से ब्रांड है जो कि उनसे भी बेस्ट हैं, लेकिन वो अपने ब्रांड के ऊपर खर्चे नहीं करते एडवर्टाइजिंग पे, तो वो अपना नॉर्मली जो रेट है उसी में बेचते हैं। तो ये बात समझ लीजिए आप लोग, ज़्यादा मैं इस पर डिस्कस नहीं करना चाहती हूँ। और अगर आपको लिपोसोल्यूबल क्रीमी टेक्सचर वाला चाहिए वैक्स, तो आपको उस वैक्स का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और ये हमने जेल वैक्स लिया है। जेल अभी जैसे कि लिपोसोल्यूबल वैक्स जो क्रीमी टेक्सचर का होता है ना, वो जिनकी स्किन थोड़ी हेल्दी होती है उनके लिए सही है, लेकिन जिनकी स्किन बहुत सेंसिटिव है या सेंसिटिव है तो उनको क्रीमी टेक्सचर वाला लिपोसोल्यूबल वैक्स यूज़ नहीं करना चाहिए, रीका वैक्स भी नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि थोड़ी सी भी गलती हुई तो आपकी स्किन निकल सकती है, और जहाँ से आपकी स्किन निकलेगी ना वहाँ पे आपका डार्क कलर का पैच बन जाएगा, जो कि वो चार से पाँच महीने बाद ही जाता है। तो थोड़ा सा केयरफुली रहिएगा। अगर आप फिर भी करवाना चाहते हैं तो किसी ऐसे सैलून में जाइए जो सैलून बहुत पुराना हो और उसे रिका वैक्स की पूरी नॉलेज हो, एक्सपीरियंस हो करने का, नहीं तो आप जेल वैक्स यूज़ करें। लिपोसोल्यूबल में जेल वैक्स आती है, जैसा कि हमने रीचअप ब्रांड का जेल वैक्स लिया है ब्लूबेरी फ्लेवर का, ठीक है। तो अभी ये क्या होता है, ये सेंसिटिव स्किन पे भी ईज़िली चला जाता है क्योंकि ये ना बहुत ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता है और क्रीमी टेक्सचर वाला बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है, बहुत जकड़ के पकड़ लेता है स्किन को, लेकिन ये नहीं पकड़ता है। ये भी रिज़ल्ट दोनों का सेम है, ठीक है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, dark skin tone वाले हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको थोड़ा सा और अच्छा है ग्लो आए, कुछ मतलब बोलते ना स्पेशल करना चाहते हैं, तो आप इसी वैक्स को यूज़ करें। और ये ब्राइडल के लिए बहुत ही best wax है। ब्राइडल मतलब ये तो ज़रूर करवाएं, नॉर्मल वैक्स ना करवाएं। तो देखिए हमारे एक Hatho ki waxing हो गई है देखते देखते। अब हम जैसा कि Liposoluble wax के बारे में जान लिए हैं, तो अभी बाकी वैक्स के बारे में भी जानते हैं। तो मैंने देखिए एक्सेस वैक्स को रिमूव करने के लिए ना कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल किया, लगा के इसे अच्छे से मसाज कर दिया। जब सारे वैक्स जो है एक्सेस वैक्स निकल गए तो हमने गीली टॉवल की हेल्प से क्लीन कर लिया है, ठीक है। अब देखिए आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ कितना ज़्यादा डिफरेंस दिखाई दे रहा है। और एक बात बता दूँ आप लोगों को, इस वैक्स का रिज़ल्ट भी बिल्कुल फेशियल की तरह है। आपको सेम डे तो रिज़ल्ट देखने मिलेगा, लेकिन जब आप अगली मॉर्निंग उठ के देखेंगे ना तो आपकी स्किन का कलर और ग्लो बहुत अच्छा आता है, आप खुश हो जाएंगे देख के इस वैक्स का रिज़ल्ट। तो अब बात करते हैं और कितने टाइप्स की वैक्स आती है। देखिए normal sleek wax, honey wax आती है, जैसा कि मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोस डली हुई है ऑलरेडी हनी वैक्स से रिलेटेड, उसके रिजल्ट के बारे में जानना है तो आपको उसकी वीडियोस देखनी पड़ेगी। और बीन वैक्स यानी कि ब्राज़ीलियन वैक्स, स्ट्रिपलेस वैक्स, ये दोनों ये तीनों एक ही हैं। इसकी भी वीडियो मैंने डाल रखी है। उसे कैसे करते उसका तरीका थोड़ा सा अलग होता है, उसमें स्ट्रिप की ज़रूरत नहीं होती, डायरेक्टली आपको वैक्स लगाना होता है और उस वैक्स को लगाने के बाद दो पाँच से दस सेकेंड वेट करना है। उसके बाद सारा जो है वैक्स को उसी वैक्स को ही जो है पुल करना होता है, वो ड्राई हो जाता है, ठीक है। तो उसका मुझे रिज़ल्ट उतना ख़ास नहीं लगता है और उससे इतना अच्छा ग्लो भी नहीं आता है, री एप्लीकेशन भी करनी पड़ती है, इसीलिए मैं ज़्यादा उस वैक्स को यूज़ नहीं करती हूँ। तो आप लोग भी अगर फेस वैक्स के लिए लेना चाहते हैं या सेल्फ वैक्स करना चाहते हैं फेस पे, तो आप वो वैक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, बीन वैक्स का, ठीक है। लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और तीसरी जो वैक्स है कटोरी वैक्स। कटोरी में देखिए एक, एक ना स्टील की कटोरी में आपको वैक्स मिलेगी, उसको डायरेक्टली आप गैस पे गरम करेंगे और डायरेक्टली उसे लगा के पुल कर देंगे, ठीक है। वो भी वैक्स उतनी ख़ास नहीं है, लेकिन करने वाले करते, मैं नहीं करती हूँ। और जैसे कि लिपोसोल्यूबल हो गया, स्लीक वैक्स हो गया, बीन वैक्स हो गया और कौन सी वैक्स होती है, बस इतने ही वैक्स आते हैं। और एक कोल्ड वैक्स आती है। कोल्ड वैक्स में ना आपको गर्म नहीं करना होता है, वो रेडी टू यूज़ होता है। उसमें आपको डायरेक्टली वैक्स को लगा के स्ट्रिप चिपका के पुल कर देना होता है, गर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो ऑलरेडी जैसे ना लाइट रहती है, थोड़ी सी पिघली हुई रहती है, ठीक है। तो उसका भी उतना खास रिजल्ट नहीं आता है मुझे, मैंने यूज़ किया है, उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। अब बात करते हैं कि कौन आ, किसके लिए कौन सी वैक्स बेस्ट है। अगर आपकी स्किन हेल्दी है, आपकी स्किन सेंसिटिव नहीं है, तो आप रीका वैक्स यूज़ करें। रीका वैक्स में आप स्ट्रॉबेरी फ्लेवर या फिर एलोवेरा फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। वाइट चॉकलेट वैक्स थोड़ी सी ना हार्ड होती है तो मुझे सही नहीं लगती है, ठीक है। तो आप लोग सेंसिटिव स्किन वाला ही वैक्स यूज़ करें। तो सेंसिटिव स्किन वालों के लिए रीका वैक्स में आप स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वैक्स या फिर एलोवेरा फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं, या आप ग्रीन एप्पल वैक्स भी यूज़ कर सकते हैं। और जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप लोग नॉर्मल स्लीक वैक्स या फिर हनी वैक्स यूज़ करें, या फिर अगर आप लोग रीका वैक्स ही यूज़ करना चाहते हैं तो उसकी जगह आप ये वैक्स यूज़ कर सकते हैं जो वैक्स मैंने यूज़ किया है, ठीक है। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डार्क है, डस्की है और आप चाहते हैं कि ग्लो अच्छा है, तो आप सीधा सीधा यही वाला वैक्स यूज़ करिए, क्योंकि पर्सनली मैं भी यही यूज़ करती हूँ हमेशा, ठीक है। तो हमारा देखते देखते वैक्स जो है प्रोसेस पूरा हो चुका है, हमारे Hatho ki waxing पूरी हो गई है। अब देखिए इसे हम कैसे जो है मैसी पना जो होता है ना, उसको हम कैसे क्लीन करते हैं। और क्लीन हो गया है। ये है देखिए हमारा रिचअप ब्रांड का, इसी ब्रांड का ही है, रोज़मेरी आफ्टर वैक्सिंग जेल और प्री वैक्सिंग जेल। तो हम क्या करेंगे, कोकोनट ऑयल की हेल्प से क्लीन कर लिए है। उसके बाद मैं ये ऑयल जो है अपने हाथों पे लगाऊंगी। तो देखिए इसको हमें होल करना होगा, तो हमने पिन की हेल्प से इसको होल कर दिया है। उसके बाद इसे लगा के एक से दो मिनट तक हाथों की मसाज करेंगे और उसके बाद इसे एज it is छोड़ देंगे, इसके ऊपर कुछ भी नहीं लगाएंगे और इसको ऐसे ही चौबीस घंटे के लिए छोड़ देना है। और उसके बाद आप रिज़ल्ट देखेंगे आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर्स, बहुत ही अच्छी स्किन ग्लो करती है। ट्रस्ट मी गाइस, एक बार आप इसे यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद मुझे इसी वीडियो के कमेंट में शेयर करिएगा अपना रिव्यू। तो देखिए कितना इजी तरीके से हमारा वैक्स हो गया, ना किसी की हेल्प लेनी पड़ी, ना किसी पार्लर में जाना पड़ा। और इस वैक्स का प्राइस मैं अपने पार्लर में थ्री हंड्रेड से लेके थ्री फिफ्टी रखती हूँ फुल हैंड का, और हाफ लेग का प्राइस टू फिफ्टी है और फुल लेग का प्राइस थ्री फिफ्टी है। बैक का वैक्स अगर मैं इस वैक्स से करती हूँ तो हंड्रेड रुपीज़ है, फेस वैक्स करती हूँ इस वैक्स से तो वन फिफ्टी रुपीज़ है। तो अभी देखिए हमारा रिज़ल्ट कितना अमेजिंग आ रहा है। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।